Good morning students. Today in this video we'll solve few questions of self-practice 4C. The first question is determine whether the sum is positive, negative or zero. कुछ नंबर्स दिए हुए हैं और उनका हम पहले क्या निकालेंगे, सम निकालना है, ठीक है। सम मतलब एडिशन करना है और एडिशन करने के बाद बताना है कि वो पॉजिटिव है, नेगेटिव है या ज़ीरो है, ठीक है। Question number one, sub question B, minus twenty one plus minus nine. कौन कौन से दो नंबर है हमारे पास? माइनस ट्वेंटी वन प्लस, दोनों के बीच एडिशन करना है इसलिए कौन सा साइन है? एडिशन का साइन है, प्लस का साइन है, and next is minus nine. ये माइनस ट्वेंटी वन भी नेगेटिव इंटीजर है और माइनस नाइन भी नेगेटिव इंटीजर है, ठीक है। दोनों नेगेटिव इंटीजर है और क्या करना है इन दोनों का सम निकालना है। तो रूल के अकॉर्डिंग क्या था कि जब दोनों सेम इंटीजर हो तो हम क्या करते हैं, नंबर्स को ऐड कर देते हैं विदाउट their sign, ठीक है। नंबर दोनों सेम जब साइन हो तो क्या करते हैं, नंबर्स को ऐड कर देते हैं विदाउट their sign. तो ट्वेंटी वन और नाइन को ऐड करें कितना आया, थर्टी, ठीक है। अब आई साइन की बारी, दो यहाँ भी नेगेटिव है यहाँ भी नेगेटिव है, तो क्या हो जाएगा आंसर में भी क्या हम लगा देंगे यहाँ पे नेगेटिव का साइन, ठीक है। तो क्या आंसर हमारा सम आया, माइनस थर्टी, तो ये क्या हो जाएगा नेगेटिव, ये माइनस है इसलिए क्या हो जाएगा ये नेगेटिव, ठीक है। Question number C, seventy plus minus twenty two, seventy plus minus twenty two, यहाँ पे दोनों के बीच एडिशन हो रहा है, सम निकालना है। यहाँ सेवेंटी के पहले कोई भी साइन नहीं है तो क्या मानते हैं यहाँ पे, जब कोई भी साइन नहीं रहता तो क्या है ये पॉजिटिव ही हिडन रहता है, जब कोई भी साइन नहीं है तो क्या है वो पॉजिटिव है, ठीक है। और ट्वेंटी टू क्या है, negative integer, this is positive this is negative. तो रूल के अकॉर्डिंग क्या है हमारा, जब ऑपोजिट साइन हो तो क्या करते हैं हम, ऑपोजिट साइन होता है तो क्या करते हैं, नंबर्स को सब्ट्रैक्ट करते हैं, बड़े वाले नंबर को बड़े वाले नंबर से छोटे वाले को सब्ट्रैक्ट करते हैं। तो सेवेंटी में से ट्वेंटी टू सब्ट्रैक्ट करें तो कितना आएगा, टेन में से टू गया तो एट एंड सिक्स में से टू गया तो फोर, कितना आया फोर्टी एट। सब्ट्रैक्ट करने के बाद देखते हैं कि कौन नंबर बड़ा है, जो नंबर बड़ा होता है हम लोग उसका साइन देते हैं। तो यहाँ पे कौन बड़ा था, सेवेंटी बड़ा है, तो सेवेंटी का साइन क्या है, पॉजिटिव है, तो आंसर में क्या देंगे यहाँ पे, प्लस का साइन, ठीक है। यहाँ जब प्लस का साइन हो रहा है तो what will write over here, positive, ठीक है। यहाँ पे नेगेटिव माइनस का साइन था तो नेगेटिव, यहाँ प्लस का साइन है तो positive. Now sub question E, minus fifteen plus fifteen, Minus fifteen plus fifteen, ठीक है। यहाँ पे फिफ्टीन के पहले कौन सा साइन है? माइनस का साइन है, मतलब ये नेगेटिव इंटीजर है। दोनों के बीच एडिशन करना है इसलिए प्लस का साइन। यहाँ पे फिफ्टीन के पहले कोई भी साइन नहीं है, तो क्या है, जब कुछ नहीं माना जाता है तो क्या मानते हैं? पॉजिटिव मानते हैं, ठीक है। माइनस फिफ्टीन प्लस फिफ्टीन, दोनों ऑपोजिट साइन है, ठीक है। तो दोनों ऑपोजिट साइन है तो दोनों को क्या करेंगे? सब्ट्रैक्ट करेंगे। तो फिफ्टीन में से फिफ्टीन सब्ट्रैक्ट होगा तो क्या आ गया हमारा? ज़ीरो। जब ज़ीरो आ गया तो क्या हो जाएगा, ये ना ही पॉजिटिव है ना ही नेगेटिव है, तो क्या हो जाएगा? ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है। Now the next question, question number five, add without using number line. Add करना है without using number line. Questions are minus five plus minus five. Question number five, sub question B, minus five plus minus five, ठीक है। ये भी नेगेटिव इंटीजर है, ये भी नेगेटिव इंटीजर है, दोनों सेम साइन है। जब सेम साइन क्या रूल होता है तो क्या रूल यूज़ करते हैं कि नंबर्स को हम सिर्फ ऐड कर देते हैं और फिर जो कॉमन साइन होता है वो लगा देते हैं। तो ये भी नेगेटिव है, ये भी नेगेटिव है, सेम साइन है, तो क्या करेंगे, नंबर्स को हम ऐड कर देंगे। फाइव प्लस फाइव कितना होता है? टेन। यहाँ भी नेगेटिव, यहाँ भी नेगेटिव, तो आंसर भी क्या हो जाएगा यहाँ पे? नेगेटिव, ठीक है। Sub question I, minus five plus twelve, फिर प्लस का साइन और ये माइनस एट, ठीक है। यहाँ पे कितने नंबर्स है हमारे पास? थ्री नंबर्स है। This is minus five, ये नेगेटिव है, एडिशन है करना है इसलिए यहाँ पे प्लस का साइन। ये ट्वेल्व के आगे कोई भी साइन है तो क्या यहाँ पर हो जाएगा? प्लस ट्वेल्व, ठीक है। फिर एडिशन करना है तो प्लस का साइन और ये एट क्या है? माइनस एट है, मतलब ये नेगेटिव इंटीजर है। ये नेगेटिव है, ये पॉजिटिव है, ये नेगेटिव है। पहले हम क्या करेंगे, इन दोनों का काम करेंगे। जो पहला टू है, जो पहला टू नंबर्स है उनका काम पहले करेंगे, ठीक है। तो कौन कौन से दो नंबर्स है? माइनस फाइव है और प्लस ट्वेल्व है, दोनों ऑपोजिट साइन है। तो ऑपोजिट साइन में क्या करते हैं, नंबर्स को सब्ट्रैक्ट कर देते हैं। तो बड़े वाले नंबर से छोटे वाले नंबर को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो कितना आएगा, बड़ा क्या है, ट्वेल्व है, तो ट्वेल्व में से फाइव सब्ट्रैक्ट किए तो कितना आया, सेवन, ठीक है। अब साइन की बारी, तो ट्वेल्व बड़ा था तो ट्वेल्व का साइन क्या है, प्लस है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, प्लस सेवन, ठीक है। इसका कुछ हम लोग काम नहीं किए तो उसको दोबारा ऐसे ही लिख देंगे, ठीक है। ये माइनस एट, ये प्लस का साइन, इन दोनों का काम किए तो कितना आंसर आया मेरा, प्लस सेवन आया, ठीक है। इन इतने दूर में कुछ भी काम नहीं किए तो ये प्लस को सिर्फ ऐसे ही दोबारा प्लस लिख दिए और माइनस एट को वैसे ही दोबारा माइनस एट लिख दिए, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे अब दो नंबर्स आ गए हमारे पास, plus seven and minus eight, opposite sign है। जब ऑपोजिट साइन रहता है तो क्या करते हैं, सब्ट्रैक्ट करते हैं। तो बड़े बड़े से छोटे वाले को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो एट में से सेवन सब्ट्रैक्ट हुआ कितना आया, वन। अब आई साइन की बारी, कौन नंबर बड़ा है, एट बड़ा है, तो एट का साइन क्या है, माइनस, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, माइनस वन, ठीक है।
Now next is minus three plus minus seven plus minus four. Sub question J, minus three plus minus seven plus minus four, ठीक है। पहले दो नंबर्स का काम करेंगे, दोनों का काम करेंगे तो माइनस थ्री और माइनस सेवन मिलकर दोनों ये माइनस ही है, दोनों नेगेटिव इंटीजर है, तो दो, जब दोनों सेम साइन होता है तो क्या करते हैं, नंबर्स को ऐड कर देते हैं और जो कॉमन साइन होता है वो लिख देते हैं। तो थ्री और सेवन को ऐड किया तो कितना आया, टेन आया। यहाँ भी माइनस, यहाँ भी माइनस, तो यहाँ पे साइन क्या हो जाएगा, माइनस, तो ये कितना हुआ, माइनस टेन। इतने देर दूर का कुछ काम नहीं किए तो प्लस को ऐसे लिख देंगे और ये माइनस फोर ऐसे लिख देंगे दोबारा, ठीक है। फिर क्या है, यहाँ भी माइनस टेन है, यहाँ माइनस फोर है, दोनों नेगेटिव इंटीजर्स, सेम साइन है, एडिशन करना है तो क्या करेंगे, नंबर्स को ऐड करेंगे और जो कॉमन साइन आएगा वो लगा देंगे। तो टेन और फोर ऐड किए तो कितना आया, फोर्टीन, यहाँ ही माइनस है, यहाँ ही माइनस है, तो आंसर में क्या हो जाएगा यहाँ पे minus, that is minus fourteen. Sub question K, fourteen plus seven plus minus nine. यहाँ पे फोर्टीन का आगे कोई भी साइन है तो क्या है, ये पॉजिटिव है, प्लस फोर्टीन है। यहाँ पे प्लस का साइन क्यों के क्यों है, क्योंकि हम ये ऐड कर रहे हैं। सेवन के आगे कोई साइन नहीं है तो क्या है, ये प्लस है, ठीक है। दो नंबर्स को ऐड किए, प्लस फोर्टीन प्लस सेवन, दोनों पॉजिटिव इंटीजर है, ऐड करेंगे तो कितना आया, प्लस ट्वेंटी वन। इतने दूर कुछ काम नहीं किए तो, तो दोबारा ऐसे लिख देंगे, ठीक है। नाउ ये प्लस ट्वेंटी वन एडिशन का साइन बीच में और ये माइनस नाइन, कौन बड़ा है, जब दोनों ऑपोजिट साइन हो तो क्या करते हैं, नंबर्स को सब्ट्रैक्ट करते हैं। तो ट्वेंटी वन में से नाइन सब्ट्रैक्ट हो कितना आया, ट्वेल्व। कौन सा साइन बड़ा होगा, ये ट्वेंटी वन बड़ा है तो हम लोग क्या देंगे, प्लस दे देंगे, that is plus twelve. Now next is question number six, insert greater sign equal to a less sign to make a true statement. Question number six, sub question C. We have to put the sign in this question. Minus 8 plus minus 17, right side में minus 9 plus minus 11, ठीक है। Negative integer, negative integer, both are negative. जब सेम साइन होता है तो क्या करते हैं, नंबर्स को ऐड कर देते हैं। तो एट और सेवनटीन मिलकर कितना हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव। यहाँ भी माइनस, यहाँ भी माइनस, तो आंसर में माइनस, ठीक है। Here also the right side minus nine and minus eleven, दोनों नेगेटिव इंटीजर है तो दोनों को ऐड कर देंगे, कितना कितना आया? Nine plus eleven is twenty. यहाँ माइनस, यहाँ ही माइनस, तो यहाँ भी क्या हो जाएगा? Minus. This side left is minus twenty five and इधर इज, इधर क्या है? Minus twenty. Negative integers में क्या होता है, जो नंबर छोटा होता है वो बड़ा होता है क्योंकि वो राइट साइड में आता है। अगर नंबर लाइन में देखें तो जो नंबर छोटा होता है, जैसे ट्वेंटी, नंबर लाइन में हम लोग क्या पढ़े हैं, जो राइट साइड में आता है वो बड़ा होता है। तो नंबर लाइन पर अगर देखेंगे तो ज़ीरो अगर यहाँ रखेंगे तो लेफ्ट साइड पहले स्टार्ट किए माइनस वन माइनस टू, तो पहला क्या आएगा मेरा? माइनस ट्वेंटी आएगा। फिर जब और आगे जाएंगे लेफ्ट में जाएंगे तब आएगा क्या? माइनस ट्वेंटी फाइव। तो राइट में कौन आ रहा है? माइनस ट्वेंटी आ रहा है। नेगेटिव इंटीजर्स में क्या होता है, जो नंबर छोटा होता है वो बड़ा होता है, ठीक है। तो ट्वेंटी बड़ा छोटा है नेगेटिव इंटीजर्स में, ठीक है, सिर्फ नेगेटिव इंटीजर्स में जो छोटा होता है वो बड़ा होता है क्योंकि वो राइट साइड में होता है, ठीक है। तो minus twenty five is less than minus twenty, minus twenty five क्या है? छोटा है, माइनस ट्वेंटी बड़ा है। Now the next is write the additive inverse of. Additive inverse मतलब क्या होता है कि किसी नंबर में हम क्या ऐड करेंगे कि सम हमारा ज़ीरो आ जाएगा। First question is fifteen, fifteen मतलब ये प्लस फिफ्टीन, तो प्लस फिफ्टीन में क्या ऐड करेंगे कि ज़ीरो आ जाएगा? तो प्लस फिफ्टीन में हम कितना ऐड करेंगे? माइनस फिफ्टीन ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा? ज़ीरो। एडिटिव इनवर्स को हम लोग ऑपोजिट भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो प्लस फिफ्टीन में क्या ऐड किए तो कितना आ जाएगा? Zero, minus fifteen. Next is minus six का एडिटिव इनवर्स क्या होगा? माइनस सिक्स का एडिटिव इनवर्स, ये माइनस सिक्स है तो कितना ऐड करेंगे ज़ीरो आ जाए, तो प्लस सिक्स ऐड करेंगे तो क्या हो जाएगा? Zero. Next is zero, zero का एडिटिव इनवर्स क्या होता है? ज़ीरो ही होता है, ठीक है। That's all for today. Your homework will be to solve self practice four C question number one, five, six and seven in your maths copy, ठीक है। That's all for today. Thank you.